कोरोना संक्रमण की पहली लहर के मुकाबले कुमाऊं में संक्रमण की दूसरी लहर अधिक खतरनाक होती जा रही है। हालांकि इसकी रोकथाम के लिए स्वास्थ्य महकमे द्वारा टीके लगाने का काम तेजी से किया जा रहा है। इसी क्रम में Bageshwar जिले में अभी तक पचास फीसदी लोगों को वैक्सीन लग चुकी है। वर्तमान में जिले को कोरोना के पांच हजार टीके मिल गए हैं, जिससे टीका अभियान में और तेजी आएगी। बता दें कि Bageshwar जिले में अलग अलग केंद्रों पर टीकाकरण का कार्य चल रहा है, जिसके तहत 18 से 44 वर्ष वालों के लिए छह सेशन साइट बनाई गई हैं और 45 वर्ष से अधिक उम्र के व्यक्तियों के लिए टीकाकरण के लिए 35 सेशन साइटों में कार्य किया जा रहा है। कोविड ऐप पर पंजीकरण प्रक्रिया पूरी होने के बाद लोगों का टीकाकरण किया जा रहा है। वहीं कोविड टीका लगने पर लोगों ने आभार जताया कि केंद्र सरकार देश के साथ ही विश्व में भी कोरोना को खत्म करने की मुहिम पर जुटी पड़ी है। उन्होंने कहा कि ये टीका काफी सुरक्षित है।
बहुत अच्छा है और कोई इसमें परेशानी भी नहीं है और ये तो लोगों की या टीवी में दिखाने से, बात सुनने से पता लगता है, कुछ दिल धड़कता है, क्या हो रहा है, क्या हो रहा है। तो आज वैक्सीनेशन लगाए तो कुछ भी नहीं है, नॉर्मली बहुत अच्छा है। ये तो सभी को लगाना चाहिए और बताए हुए निर्देशों का पालन करना चाहिए, जो है वो सभी के स्वास्थ्य के लिए ठीक है ये।
आज भी कोई परेशानी नहीं, बहुत राष्ट्रीय कार्यक्रम में बढ़ चढ़ करके सभी लोगों ने इसमें मैं अपील करता हूँ अपनी सहभागिता निभाएं। सरकार जब इतना इतनी सुविधा सरकार के द्वारा दी गई है, हम आधा घंटा दो चार घंटा इसके पीछे खर्च करने के लिए आगे आना चाहिए हर लोगों ने। पूरी जनता से मैं यही अपील करता हूँ, वह शत प्रतिशत इसमें सहभागिता निभाएं।
आपको बता दें कि जिले में अभी तक Corona virus संक्रमण की जांच के लिए अठासी हजार सैंपल भेजे जा चुके हैं, जिनमें से अभी तक जनपद में कोरोना के चार हजार चौरासी पॉजिटिव केस आए हैं, जिनमें से तीन हजार तिरानवे मरीज स्वस्थ होने के बाद कोविड चिकित्सालय से डिस्चार्ज किए जा चुके हैं और नौ सौ तिरपन संक्रमित मरीजों में से एक सौ तीन का उपचार कोविड अस्पताल में किया जा रहा है, जबकि 850 घर में आइसोलेशन है। पंजाब केसरी टीवी के लिए Bageshwar से जगदीश उपाध्याय की रिपोर्ट।
चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।